हाय गाइस, इस वीडियो में आपको क्या करना है, आपको एक स्ट्रिंग दिया गया है जैसे Pepcoding, कुछ स्मॉल केस के लेटर हैं, कुछ कैपिटल केस के हैं। स्मॉल वालों को कैपिटल बनाना है और कैपिटल वालों को स्मॉल केस में लेकर आना है, ठीक है, ये करना है। तो इसके लिए मैं आपको एक चीज़ दिखाऊंगा, पहले उस पर विचार करते हैं हम लोग कि यार देखो, जैसे आपका कोई कैरेक्टर है स्मॉल पी है, वो जितना दूर स्मॉल ए से होता है ना, उतना ही कैपिटल पी कैपिटल ए से दूर होता है आस्काई में, ठीक है, क्योंकि कैपिटल ए से कैपिटल जेड आस्काई एक साथ आते हैं और स्मॉल ए से स्मॉल जेड एक साथ आते हैं, तो जितना स्मॉल पी का आस्काई स्मॉल ए से ज़्यादा होता है उतना ही कैपिटल पी का कैपिटल ए से ज़्यादा होता है। तो मैं ये बोल सकता हूँ यहाँ से कि small P is equal to is equal to, इसको उधर भेज दो, capital P plus small A minus capital A, ठीक है। या ऐसा लिखना चाहूँगा तो देखना, ध्यान से देखना, मैं ऐसा बोल सकता हूँ small A plus capital P minus capital A. ये जितना कैपिटल पी कैपिटल ए से आगे है वो गैप निकालो और स्मॉल ए में ऐड कर दो तो स्मॉल पी आ जाएगा, ठीक है। सिमिलरली अगर कि-, किसी को ये, ये वाला चीज़ इधर भेज देगा तो कैपिटल पी का फॉर्मूला बना सकता है कि ये वाला इधर आ जाए तो capital A plus small P minus small A, कि स्मॉल पी और स्मॉल ए का जितना गैप है अगर वो कैपिटल ए में ऐड किया जाए तो कैपिटल पी मिल जाएगा। तो मैं ये बोलूंगा lower case equal to small A plus upper case का character minus capital A. Upper case वाला जितना कैपिटल ए से आगा, आगे होगा, जितना ये गैप होगा उतना स्मॉल ए में ऐड करेंगे तो लोअर केस का कैरेक्टर मिल जाएगा। और लोअर केस का कैरेक्टर चाहिए, लोअर केस का कैरेक्टर चाहिए तो आप क्या लिखेंगे, अ, uppercase का कैरेक्टर चाहिए तो uppercase वाला कैपिटल ए में ऐड करें, क्या ऐड करें, जितना लोअर केस वाला स्मॉल ए से आगे है, तो लोअर केस में स्मॉल ए ऐड करेंगे, माइनस करेंगे तो हमें गैप पता लग जाएगा कि लोअर केस वाला स्मॉल ए से कितना आगे है। वो गैप कैपिटल ए में ऐड करेंगे तो हमें uppercase का कॉरस्पॉन्डिंग कैरेक्टर मिलेगा, ठीक है। तो बाकी चीज़ अगर मिटा भी दूं, मैं ये फॉर्मूला अपने पास रख लूं तो हमारे काम आएगा। ये है हमारा फॉर्मूला जो केसिंग के काम आता है, बाकी मैं मिटा सकता हूँ, ठीक है। तो इसको बीच में ले आते हैं। अब हमें कुछ मिला है वो तो बाकी सब तो आसान लग रहा है, क्या करना होगा, ये स्ट्रिंग मिली है हमें, हमें कैरेक्टर चेंज करने हैं तो स्ट्रिंग फॉर्म में तो चेंज नहीं हो पाएंगे, हम उनको stringbuilder में ले लेंगे। stringbuilder में मैं ले लूँगा S B equal to new string builder और उसमें मैंने स्ट्रिंग को रिसीव किया। अब मैं लूप लगाऊंगा int I equal to zero, I less than string builder dot length, इसके लास्ट तक जा रहा हूँ, कैरेक्टर निकालूंगा string builder dot charAt I. अब देखूंगा ये कैरेक्टर uppercase है या लोअर केस, कैसे देखूंगा, अगर कैरेक्टर स्मॉल ए से बड़ा है मगर स्मॉल जेड से छोटा है तो वो लोअर केस का है, अदरवाइज वो uppercase का होगा, ठीक है। अब वो लोअर केस का है, उसका uppercase चाहिए मुझे, तो char upper case, upper character equal to upper case में चाहिए तो कैपिटल ए में ऐड होगा, क्या ऐड होगा, जितना ये कैरेक्टर स्मॉल ए से आगे है, ठीक है, तो पर लेकिन जब कैरेक्टर्स प्लस माइनस होते हैं ना तो वो इंटीजर बन जाया करते हैं, तो उसको वापस आपको कैर में टाइप कास्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर कंफर्म हो गया था कि आपका कैरेक्टर लोअर केस है, तो आपने उसमें से ए को माइनस किया तो पता लग गया कि वो स्मॉल ए से कितना आगे है, उतना कैपिटल ए में ऐड किया तो uppercase का कैरेक्टर मिल गया। अब stringbuilder में मैं वापस कर दूंगा इस कैरेक्टर को set, set char at ith position पे यू सी एच को हम सेट कर देंगे, uppercase कैरेक्टर। अगर ये एल्स में आता तो मतलब ये लोअर, ये मतलब ये स्मॉल ए से स्मॉल जेड के बीच में नहीं है, तो इसका मतलब ये कैरेक्टर जो है कैपिटल ए से कैपिटल जेड के बीच में है। अगर इन दोनों के बीच में हमारा कैरेक्टर हुआ तो मतलब वो कैपिटल है, कैपिटल है तो लोअर केस में लाना पड़ेगा। तो लोअर केस में लाने के लिए मैं उसमें से माइनस करूंगा, कैरेक्टर में से कैपिटल ए को माइनस करूंगा, पता लग जाएगा वो कैपिटल ए से कितना दूर है। इतना ही स्मॉल ए में ऐड करूंगा गैप तो मुझे स्मॉल केस में उसका कॉरस्पॉन्डिंग कैरेक्टर मिल जाएगा, जो मैं stringbuilder में सेट कर दूंगा। रिटर्न करते हुए मैं stringbuilder पे टू स्ट्रिंग फंक्शन कॉल करके उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर लूंगा। तो this will give me the answer. Let us give it a run. तो लग रहा है कि चल रहा है ये, सबमिट करके देखते हैं और करेक्ट आंसर आ रहा है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा, उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा। मिलते हैं अगले सवाल में, और आप मेरे कंटेंट को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अपने यार दोस्तों को बताएं ताकि सबका भला हो। मिलते हैं अगले सवाल में। Thank you very much.